विषय को आगे बढ़ाने से पहले पिछले वीडियो को इस वीडियो से लिंक कर देता हूं ताकि यह पूरा विषय आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मार्च सोलह सौ नवासी ईस्वी में मुगल शासक औरंगजेब के द्वारा दूसरे मराठा शासक छत्रपति संभाजी महाराज की अमानवीय यातनाएं देकर निर्ममता पूर्वक हत्या कर दी गई थी। हत्या करने से पहले उनके नाखूनों को उखाड़ा गया था, उनकी जीभ को खींचकर काटा गया था, गर्म सलाखों को उनकी आंखों में डाल दिया गया था, अंधा कर दिया गया था। उनके शरीर के अंगों को काटा जाता और फिर फेंका जाता, फिर काटा जाता, फिर फेंका जाता, फिर काटा जाता, फिर फेंका जाता, और अंततः उनकी गर्दन को काट दिया गया, उनके सिर में भूसा भरा गया और उसको नगाड़ों के साथ में जो मुगलों के क्षेत्र थे वहां पर भेजा गया, यह दिखाने के लिए, बताने के लिए कि देखो हमने छत्रपति के साथ में क्या किया है, देखो हमने मराठों को कुचल दिया है। लेकिन इसका परिणाम क्या हुआ? बिल्कुल विपरीत। इसके बाद चारों ओर मराठे मराठे थे और बाद में ऐसा समय भी आया जब मुगल शासकों को स्वयं अपनी सुरक्षा के लिए मराठों पर निर्भर होना पड़ गया था। हम ये देखते हैं कि पेशवाई के दौरान बाजीराव प्रथम ने मात्र 500 घुड़सवारों के साथ में तीन दिनों तक दिल्ली को अपने कब्जे में ले लिया था और मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला को तीन दिनों तक अपने किले में कैद रहना पड़ा था। कुछ सोर्स तो ये कहते हैं कि मोहम्मद शाह रंगीला को दिल्ली छोड़कर भागना पड़ गया था। मराठों ने न केवल मुगलों से चौथ वसूली की बल्कि मुल्तान तक के एरिया से चौथ वसूल कर ले आए थे। खैर, विषय को और आगे बढ़ाते हैं और हम एक बार देखते हैं कि जब छत्रपति संभाजी महाराज की हत्या की गई थी उस समय मराठा साम्राज्य की राजधानी उस समय की रायगढ़ में क्या हो रहा था। रायगढ़ में इस समय संभाजी राजे के सात वर्षीय पुत्र थे शाहू जी। शाहू जी की माता थी येशुबाई और यहीं पर संभाजी राजे के भाई राजा राम का राज्याभिषेक किया गया था मार्च सोलह सौ नवासी ईस्वी में और अगले छत्रपति बना दिए गए थे राजा राम। थोड़ा सा और क्लियर कर देता हूं, छत्रपति शिवाजी महाराज की एक पत्नी थी सईबाई और सईबाई से उनको पुत्र प्राप्त हुए थे संभाजी राजे। छत्रपति शिवाजी महाराज की एक पत्नी थी सोयराबाई और सोयराबाई से उनको पुत्र प्राप्त हुए थे राजा राम। इन्हीं राजा राम को छत्रपति संभाजी महाराज के बाद मराठा साम्राज्य का अगला छत्रपति बनाया गया था। हालांकि इनका शासनकाल ज्यादा लंबा नहीं रहा, सोलह सौ नवासी से और सत्रह सौ ईस्वी तक का शासनकाल रहा मात्र ग्यारह वर्षों का।
लेकिन मार्च सोलह ईस्वी में जब छत्रपति संभाजी महाराज की हत्या की गई थी तो इस अवसर का लाभ उठाकर कि इस समय मराठों की स्थिति कमजोर है, औरंगजेब के द्वारा जुल्फिकार खां के नेतृत्व में मराठा राजधानी रायगढ़ पर अधिकार करने के लिए एक सेना भेज दी गई। और जब मुगल सेना आई तो मुगल सेना ने बालक शाहू जी और उनकी माता येशुबाई और इसके अतिरिक्त और भी परिवार के लोगों को बंदी बना लिया। लेकिन मंत्रियों के सहयोग से और येशुबाई के कहने पर छत्रपति राजाराम को यहां से रायगढ़ से सुरक्षित बाहर निकाल दिया गया था। राजाराम जीवन भर एक स्थान से दूसरे स्थान पर भागते रहे, मुगलों के साथ में संघर्ष करते रहे और 1700 ईस्वी में फेफड़ों की बीमारी की वजह से उनका निधन हो गया। अब आगे मराठा साम्राज्य में क्या हुआ, छत्रपति राजाराम की मृत्यु के बाद में क्या हुआ, किस प्रकार से षड्यंत्र चला, उसको थोड़ी देर के लिए हम स्टॉप करते हैं इस विषय को थोड़ी देर के लिए, और मैं आपको लेकर चलता हूं वर्ष सन 1707 ईस्वी में। इस समय मुगल शासक औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। वही औरंगजेब जो पूरे भारत को जीतने का सपना देख रहा था, वही औरंगजेब जो मराठों को अपने अधीन करने के उद्देश्य से दक्षिण भारत में गया था, लेकिन दक्खन में ही दफन हो गया था। उसी औरंगजेब का निधन हो गया 1707 ईस्वी में। औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसके दो पुत्रों आजम और मुअज्जम के मध्य में मुगल उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष हुआ। 1707 ईस्वी में दोनों भाइयों के बीच में एक युद्ध हुआ जिसको जाजऊ का युद्ध कहा जाता है। यह जाजऊ आता है वर्तमान में उत्तर प्रदेश के आगरा में। इस युद्ध में मुअज्जम ने आजम को पराजित कर दिया और मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से अगले मुगल शासक बने औरंगजेब के बाद में। लेकिन जब यह युद्ध नहीं हुआ था उससे पहले मराठों से सहायता की उम्मीद रखते हुए आजम के द्वारा शाहू को, शाहू जो मुगलों की कैद में थे, शाहू भी कैद में थे, उनकी माता भी कैद में थी और उनके परिवार के और भी लोग मुगलों की कैद में थे, तो आजम के द्वारा इस युद्ध से पहले शाहू को रिहा कर दिया था इस उम्मीद में कि शाहू दक्षिण में जाएंगे और मराठों की फौज लेकर मेरी सहायता के लिए वापस आएंगे। शाहू गए, लेकिन जब शाहू गए तो दक्षिण में तो अलग ही खेल हो रहा था। अब उस विषय को मैं वापस शुरू करता हूं कि छत्रपति राजाराम की जब मृत्यु हुई 1700 ईस्वी में ईस्वी में तो उसके बाद क्या हुआ। 1700 ईस्वी में छत्रपति राजाराम की मृत्यु होने के बाद उनकी पत्नी ताराबाई ने अपने चार वर्ष के बेटे शिवाजी को अगला छत्रपति बनाया। ध्यान रखना, ये शिवाजी अलग हैं, इनको छत्रपति शिवाजी सेकंड के नाम से जाना जाता है। और मराठा साम्राज्य के जो संस्थापक थे छत्रपति शिवाजी महाराज, वो अलग हैं। तो अभी मैं शिवाजी सेकंड की बात कर रहा हूं। तो ताराबाई ने 1700 ईस्वी में अपने चार वर्ष के बेटे शिवाजी सेकंड को अगला छत्रपति बनाया और स्वयं शिवाजी सेकंड की संरक्षिका बन गई और संरक्षिका के तौर पर शासन किया। अब कहने को शासक कौन? शिवाजी सेकंड। लेकिन वास्तविक सत्ता किसके हाथों में? ताराबाई के हाथों में वास्तविक सत्ता। तो अब जब शाहूजी भारत के दक्षिणी भाग में गए वापस सत्ता प्राप्त करने की उम्मीद में, तो वहां जाकर देखा कि यहां तो मेरी चाची शासन कर रही है, उनकी चाची लगती थी। शाहूजी ने कहा कि अगर मेरे पिता कैद में नहीं होते, उनकी मृत्यु नहीं होती, इस प्रकार उनकी हत्या नहीं होती, तो उनके बाद तो उत्तराधिकारी मैं ही होता, या अगर मैं कैद में नहीं होता तो भी नियम के हिसाब से अगला शासक तो मैं ही होता, तो मुझे मेरा राज्य दो। लेकिन ताराबाई के द्वारा मना कर दिया गया। तो फिर दोनों के मध्य युद्ध हुआ। सन 1707 ईस्वी में एक युद्ध हुआ जिसको खेड़ा का युद्ध कहा जाता है। इस खेड़ा के युद्ध में शाहूजी ने ताराबाई को पराजित किया, मतलब शिवाजी सेकंड को पराजित किया। शिवाजी सेकंड तो बालक ही अभी, कितने साल, 1707 ईस्वी में कितने साल के हो गए, सात चार ग्यारह साल के हो गए। तो शिवाजी सेकंड को पराजित किया और अब सतारा में, इस समय सतारा राजधानी थी, अब सतारा में मराठों का जो सत्ता है, जो केंद्र है, वो शाहू जी के नियंत्रण में आ गया। तो अब इस समय दो मराठों के मराठों के दो केंद्र हो गए। एक तो हो गया सतारा, जहां पर शाहू जी का अधिकार था, और ताराबाई अपने पुत्र शिवाजी सेकंड के साथ में सतारा को छोड़कर कोल्हापुर चली गई। तो दूसरा मराठों का केंद्र हो गया कोल्हापुर। कुछ लोग थे जिन्होंने शाहू जी का साथ दिया इस 1707 के खेड़ा के युद्ध में, कुछ लोग थे जिन्होंने ताराबाई का साथ दिया। शाहू जी का साथ देने वाले लोगों में सबसे महत्वपूर्ण नाम है बालाजी विश्वनाथ का। ये बालाजी विश्वनाथ वही हैं जिनके पुत्र आगे चलकर पेशवा बनेंगे इनके बाद में, बाजीराव प्रथम, और जिन्होंने मराठा पताका चारों ओर फहरा दी थी। तो बालाजी विश्वनाथ कोंकण के क्षेत्र के चितपावन ब्राह्मण थे। ये जो कर्नाटका और महाराष्ट्र का जो पश्चिम वाला हिस्सा आता है, वेस्टर्न घाट वाला, ये कोंकण क्षेत्र कहलाता है। यहां के वो चितपावन ब्राह्मण थे। एक तो उन्होंने शाहू जी का साथ दिया था,
इसके अतिरिक्त परसोजी भोसले ने साथ दिया था और राणोजी सिंधिया ने साथ दिया था।
अगर हम ताराबाई की बात करें तो उनके साथ में कान्होजी आंगड़े और धन्नाजी जाधव। लेकिन यहां पर बालाजी विश्वनाथ ने इस प्रकार से कूटनीति से काम लिया कि उनके गुट को, ताराबाई के गुट को छिन्न भिन्न कर दिया और आसानी से ताराबाई को पराजित कर दिया गया। तो अब सत्ता किन के हाथों में आ गई? मुख्य रूप से शाहू जी के हाथों में आ गई। और आगे चलकर बालाजी विश्वनाथ के प्रयासों से ही जो दो मराठों के गुट बन गए थे उसमें सबसे महत्वपूर्ण शाहू जी को ही बना दिया गया, क्योंकि दक्षिण भारत का जो दक्षिणी भाग था उसमें अभी मैं बताऊंगा, भारत के पूरे दक्षिणी भाग से शाहू जी के नेतृत्व में जो मराठे थे उनको चौथ वसूली के और सरदेश सरदेशमुखी के वसूली के अधिकार मिल गए थे। खैर, शाहू जी बालाजी विश्वनाथ से बहुत खुश हुए और बालाजी विश्वनाथ को अपना सेना करते बना दिया। सेना करते का मतलब सेना को संगठित करने वाला। और 1713 ईस्वी में छत्रपति शाहू जी के द्वारा बालाजी विश्वनाथ को अपना पेशवा नियुक्त कर दिया गया था। बालाजी विश्वनाथ 1713 से और 1720 तक पेशवा रहे थे। अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल, ये पेशवा क्या है? कई बार स्टूडेंट्स को बहुत कंफ्यूजन होता है। मराठों की सत्ता किसके पास थी सर? छत्रपति के पास थी या पेशवाओं के पास थी? अगर छत्रपति के पास में आरंभ में थी तो पेशवाओं के पास में कब गई, कैसे गई, पेशवा कैसे प्रभावी हुए, पेशवाओं के द्वारा जो राजनीतिक व्यवस्था थी वो किस प्रकार से थी? बहुत अच्छे से समझाता हूं आपको। थोड़ा सा पीछे की ओर चलते हैं इतिहास में। सन सत्रह सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में जब छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ था, सत्रह सौ सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपने राज्याभिषेक के पश्चात उन्होंने राज्य संचालन की व्यवस्थाओं को अच्छा करने के लिए और प्रभावी करने के लिए आठ लोगों का एक मंत्रिमंडल बनाया। उस मंत्रिमंडल को कहा जाता था अष्ट प्रधान। अष्ट का मतलब आठ, प्रधान मतलब मेन मेन लोग, तो आठ लोग उसमें हुआ करते थे। दरअसल ये एक प्रकार की विभागीय व्यवस्था थी, जिस प्रकार की लगभग लगभग विभा, विभागीय व्यवस्था आज हमको भारत में देखने को मिलती है। कई बार तो लोग ये कहते हैं कि विभागीय व्यवस्था इस प्रकार की देन हमको ब्रिटिश ब्रिटिशर्स देकर गए थे। मैं उनसे ये कहूंगा कि एक बार आप MARATHA HISTORY पढ़िए, छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा इस प्रकार की व्यवस्था बनाई गई थी। तो उन्होंने आठ लोगों का ये एक ग्रुप बनाया जिसको अष्ट प्रधान कहा जाता था। ये मंत्री होते थे, अलग-अलग इनको विभागों का बंटवारा दिया होता था, जिस प्रकार से आज होते हैं, विदेश मंत्री हो गए, रक्षा मंत्री हो गए, वित्त मंत्री हो गए, इसी प्रकार का कुछ। आठ लोगों के जो सबसे प्रमुख होते थे उनको कहा जाता था पंत प्रधान या पेशवा, यानी इन आठ में से सबसे इंपॉर्टेंट। इस व्यक्ति का वही काम होता था जो आज प्रधानमंत्री का है। हालांकि हम ये देखते हैं कि भारत में जो वास्तविक सत्ता है वो प्रधानमंत्री के ही हाथों में होती है, लेकिन उस समय जब शिवाजी महाराज के द्वारा इन आठ लोगों के ग्रुप का गठन किया गया था, उस समय वास्तविक सत्ता छत्रपति के पद में हुआ करती थी, मतलब शिवाजी महाराज के पास में थी। छत्रपति को यह अधिकार था कि वो किसी को भी पद पर रख सकते हैं, किसी को भी पद से हटा सकते हैं, ये सारे राइट, सारी पावर उनके पास में थी।
तो यहां पर राष्ट्रपति के पास में भी होती है, लेकिन राष्ट्रपति के पास में संविधान के अकॉर्डिंग होती है, वहां राजा की इच्छा पर निर्भर करता था। तो एक तो हो गया पंत प्रधान या पेशवा, एक वो व्यक्ति जिसको विदेश विभाग दिया हुआ होता था, मतलब मराठा साम्राज्य का दूसरे साम्राज्य या दूसरी रियासतों के साथ में किस प्रकार का रिलेशन होगा, इसकी भूमिका निभाने वाले या इसका कार्यभार देखने वाले व्यक्ति को कहा जाता था, आज तो विदेश मंत्री कहा जाता है, उस समय कहा जाता था सुमंत या दबीर या दुबीर, ये नाम कहा जाता था। इसके अलावा जो फाइनेंस का डिपार्टमेंट देखा करते थे, वित्त विभाग, उसको कहा जाता था, आरंभ में तो मजूमदार कहा जाता था और बाद में उस पोस्ट को कहा गया अमात्य। ये ध्यान रखना, ये आपसे पूछे जा सकते हैं, पंत प्रधान या पेशवा, सुमंत या दबीर, या इसके अतिरिक्त अमात्य या मजूमदार। इसके अलावा एक होता था सर ए नौबत, मतलब जो सेना का जो अध्यक्ष होता था उसको सर ए नौबत कहा जाता था। जैसे आज है ना CDS, chief of defence staff, तो इसी प्रकार की कुछ पोस्ट हुआ करती थी सर ए नौबत। इसके अलावा जो धार्मिक मामले देखा करते थे पंडित राव कहलाते थे, जो जुडिशरी सिस्टम देखा करते थे न्यायाधीश कहलाते थे। एक सचिव की भी पोस्ट होती थी जो आदेश वगैरह की ड्राफ्टिंग करते थे, उनको तैयार किया करते थे। तो ये इस प्रकार की पोस्ट होती थी। ये आठ लोग टोटल हुआ करते थे। एक नाम शायद निकल रहा है मेरे दिमाग से, वकिया, एक वकिया की पोस्ट भी हुआ करती थी जो आंतरिक प्रशासन देखा करते थे, जैसे खुफिया विभाग हो गया या इन्वेस्टिगेशन एजेंसी होगी, तो इस प्रकार के वो मामले देखा करते थे। अब शिवाजी महाराज ने ये अष्ट प्रधान बनाया। शुरू में जब छत्रपति के पद में पावर हुआ करती थी, वो लोग ताकतवर थे, तो ये अष्ट प्रधान इतना प्रभावी नहीं था। लेकिन बाद में जब अगले जब शासक बने थे छत्रपति शाहू जी, 1707 में खेड़ा का युद्ध हुआ था, शाहू जी अगले शासक बने थे। और 1713 ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ को जब इन्होंने पेशवा बनाया, तो आगे चलकर अब धीरे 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 पेशवा के पद की शक्तियां तो कम होती चली गई, सॉरी, आगे चलकर छत्रपति के पद की शक्तियां तो कम होती चली गई और पेशवा के पद की शक्तियां बढ़ती चली गई। बालाजी विश्वनाथ जब पेशवा बनाए गए थे 1713 से 1720 ईस्वी तक रहे। इनकी मृत्यु के बाद इनके ही जो पुत्र थे बाजीराव, जिनको इतिहास में बाजीराव प्रथम के नाम से जाना जाता है, वो 20 साल की आयु में अगले पेशवा बने थे 1720 से और 40 तक। फिर बाजीराव प्रथम की जब मृत्यु हुई तो बालाजी बाजीराव इनके जो पुत्र थे वो बने थे 40 से 61 तक। और बाद में हम ये देखते हैं कि सत्रह ईस्वी में जब छत्रपति शाहू जी की मृत्यु हो गई थी और इनकी मृत्यु के पश्चात अगले जो छत्रपति बने थे राजा राम सेकंड, ध्यान रखना एक राजा राम पहले हुए जो सोलह से और 1700 ईस्वी तक रहे, एक दूसरे राजाराम छत्रपति हुए थे जो सत्रह ईस्वी में बने थे। तो उन्हीं के शासनकाल में, राजाराम सेकंड के शासनकाल में पेशवा और छत्रपति के बीच में एक समझौता हुआ था, एक संधि हुई थी जिसको संगोला की संधि कहा जाता है 1750 में, ध्यान रखना इस बात को। उस संधि के द्वारा छत्रपति के पद की जितनी भी शक्तियां थी वो पेशवा को दे दी गई।
इसके अतिरिक्त औपचारिक रूप से दे दी गई, हालांकि पहले ही प्रभावित तो हो चुके थे, लेकिन अब औपचारिक रूप से भी वो दे दी गई। सत्ता का जो केंद्र है वो सतारा की जगह पुणे हो चुका था। सतारा में छत्रपति बैठा करते थे, लेकिन अब केवल नाम मात्र के वो शासक थे। वास्तविक सत्ता किसके हाथों में थी? जो अष्ट प्रधान जो मंत्रिमंडल होता था उसके हाथों में वास्तविक सत्ता थी। तो पेशवा का जो पद है ये वंशानुगत भी कर दिया गया, मतलब जो पेशवा का पुत्र होगा वही अगला पेशवा बनेगा। और ये जो वास्तविक सत्ता आ गई ये अब मराठा संघ में आ गई। ठीक उसी प्रकार का एक एग्जाम्पल जैसे समझने के लिए कि भारत की जो मुख्य सत्ता है वो केंद्र सरकार के हाथों में है और अलग-अलग राज्य हैं, राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, कुछ कुछ इस प्रकार से समझाने के लिए बोल रहा हूं। इसी प्रकार से अगर उस समय हम मराठा संघ देखें तो मराठा केंद्रीय मराठा संघ कहां पर? पुणे में। पेशवा और उनका मंत्रिमंडल पुणे में रहता था, वहीं से राजनीतिक निर्णय लिया करता था। तो केंद्रीय सत्ता मराठों की कहां पर? पुणे में। इसके अतिरिक्त अलग-अलग जो संघ थे, अलग-अलग जो वंश थे, जैसे इंदौर में होलकर बैठा करते थे, बड़ौदा में गायकवाड़ बैठा करते थे, ग्वालियर में सिंधिया बैठा करते थे और नागपुर में भोसले बैठा करते थे। लेकिन इन सबके जो मुखिया थे वो कहां बैठा करते थे? पुणे में बैठा करते थे। और पेशवा के पास में सारी शक्तियां आ गई थी। कब? औपचारिक रूप से कब आ गई थी? राजाराम सेकंड के शासनकाल में आ गई थी। वापस मैं आपको पीछे की ओर लेकर चलता हूं कि 1713 ईस्वी में छत्रपति शाहू जी के द्वारा बालाजी विश्वनाथ को अगला पेशवा बना दिया गया था। तो अब यह तो आपको समझ में आया कि पेशवा की पोस्ट क्या थी। पहले पेशवा ध्यान रखना मोरोपंत त्र्यंबकम, मोरोपंत त्र्यंबक पिंगले, ये पहले पेशवा थे। और अब इसके बाद कौन-कौन से रहेंगे ये अभी धीरे-धीरे जैसे वीडियो आगे बढ़ता जाएगा आपको समझ में आता रहेगा। जब इनको पेशवा बनाया, बनाया गया बालाजी विश्वनाथ को, तो इन्होंने 1719 ईस्वी में भारत के दक्षिणी हिस्से में, इस दक्षिणी क्षेत्र में, पूरे दक्षिणी भाग में मराठों के लिए चौथ वसूली के अधिकार प्राप्त कर लिए थे। दरअसल 1719 ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ मराठों की ओर से तो बालाजी विश्वनाथ, और मुगलों की ओर से, मुगलों के इस समय जो शासक थे वो थे फर्रुख शियर, 1713 से 1719 तक रहे। <clears throat> फर्रुख शियर ने दक्खन का अपना सूबेदार नियुक्त किया हुआ था हुसैन अली को। तो मुगलों की ओर से दक्खन के जो सूबेदार थे हुसैन अली, और मराठों की ओर से बालाजी विश्वनाथ के बीच में 1718-19 में एक समझौता हुआ था। और इस समझौते को रिचर्ड टेम्पल ने कहा है मराठों के लिए मैग्ना कार्टा, मतलब स्वर्ण पत्र। मराठों को जो चाहिए था वो मराठों को मिला, और मुगलों की यह मजबूरी कि देना पड़ा। मराठों ने कहा इस समझौते के द्वारा जो 1719 में हुआ था, शासक अगर पूछे तो नाम ध्यान रखना, शासक कौन? छत्रपति शाहू जी मराठों की ओर से, और मुगलों की ओर से कौन है? फर्रुख शियर। लेकिन वास्तव में किनके बीच में हो रहा है? बालाजी विश्वनाथ जो मराठों की ओर से हैं, और हुसैन अली जो सैयद बंधुओं में से एक भाई है जो दक्षिण, दक्षिण का सूबेदार है मुगलों की ओर से।
मराठों ने कहा कि छत्रपति शिवाजी महाराज के स्वराज्य में जो जो हिस्से शामिल शामिल थे वो दो। कौन कौन से हिस्से? हैदराबाद, बरार, खानदेश, गोंडवाना दे दिए। इसके अलावा यह कहा जो जो हिस्से मराठों ने जीते हैं वो भी मराठों के पास में रहेंगे, वो भी दिए। मतलब जो हमारा पहले था वो तो हमारा है ही, और जो हमारा अब है वो भी हमारा ही है। इसके अलावा छत्रपति शाहू जी के जितने भी रिलेटिव्स हैं जो मुगलों ने बंदी बनाए हुए हैं, उनको रिहा करो, उनको भी रिहा कर दिया गया। इसके अतिरिक्त मराठों को पूरे भारत के दक्षिणी भाग से, भारत का जो पूरा दक्षिणी हिस्सा है, जो हिस्सा मुगलों के अधिकार में आता है वो भी, वहां से भी चौथ वसूली और सरदेशमुखी वसूली के भी अधिकार दो। चौथ वसूली का मतलब यह है कि जो भी राज्य या रियासत है उसकी आय का एक चौथा हिस्सा मराठे लेंगे, और सरदेशमुखी का मतलब यह है जो रेवेन्यू है उसका एक बटे दसवां हिस्सा लेंगे। ये सारा सब मराठों को दिया गया। तो इसीलिए रिचर्ड टेम्पल ने कहा है मराठों के लिए मैग्ना कार्टा। अब ये लेकिन मुगलों ने सब कुछ इस प्रकार से दे दिया, इसके बदले उनको मिला क्या? उनको यह मिला, मराठों ने कहा कि हम सालाना आपको दस लाख रुपए दे देंगे, और साथ ही साथ जब अगर कभी मुगलों को फौज की जरूरत होगी, सेना की जरूरत होगी, तो हम पंद्रह हजार मराठे तैयार रहेंगे। तो ज्यादा कुछ दिया ही नहीं उनको, उनको कुछ भी नहीं दिया और बहुत कुछ उनसे ले लिया। इसका कारण क्या? मुगल इतना क्यों दे रहे हैं? दरअसल इसमें मुगल शासक फर्रुख शियर की सहमति नहीं थी। यह समझौता मुख्य रूप से सैयद बंधुओं के द्वारा किया जा रहा है। दो सैयद भाई, एक अब्दुल्ला खां, एक हुसैन अली। हुसैन अली जो दक्खन का सूबेदार है। मुगल शासक फर्रुख शियर इनके सहयोग से ही मुगल शासक बने थे। फर्रुख शियर इनके सहयोग से मुगल शासक बने थे, लेकिन इनके विरुद्ध जब षड्यंत्र करने लगे तो हुसैन अली ने यह तैयारी कर ली थी कि मराठों की सहायता के बिना फर्रुख शियर की हत्या नहीं की जा सकती। तो इसीलिए मराठों को जो चाहिए था वो सब कुछ दिया और पंद्रह हजार की मराठों की फौज लेकर फिर दिल्ली की ओर कूच किया। दिल्ली में चारों ओर मराठे मराठे थे और एक पहले के किसी वीडियो में मैंने आपको बताया है सोर्स का रेफरेंस देते हुए कि मराठों की सहायता से, इसके अलावा मारवाड़ के शासक महाराजा अजीत सिंह की सहायता से और भरतपुर के जाटों की सहायता से इन सैयद बंधुओं ने फर्रुख शियर को मौत के घाट उतरवा दिया था। फर्रुख इन सैयद बंधुओं ने अफगानों और पठानों को आदेश दिया। इनका आदेश पाकर अफगान और पठान मुगलिया हरम में गए। वहां फर्रुख शियर छिपा हुआ था। फर्रुख शियर को पकड़ा, बाल पकड़कर घसीटा, नंगे सिर था, नंगे पैर था, उसकी आंखें फोड़ दी गई। त्रिपोलिया जो गेट है दिल्ली में वहां पर बंद कर दिया गया था, वहां बनी हुई जेल में, और अंततः उसको मौत के घाट उतार दिया गया था। ठीक जिस प्रकार से फर्रुख शियर ने बंदा सिंह बहादुर के साथ में किया था, इतना क्रूरतापूर्वक व्यवहार तो उसके साथ नहीं किया, लेकिन उसको भी क्रूरता के साथ मौत के घाट उतार दिया गया था। तो कैसे मराठों के साथ जो अमानवीय व्यवहार हुए थे, अत्याचार हुए थे, आगे चलकर अब मराठों का प्रभाव इतना बढ़ गया था कि मुगल शासक को गद्दी से हटाने के लिए मराठों की सहायता की आवश्यकता पड़ गई थी।
और यह बात भी देखो यहां से क्लियर है कि अगर मुगल शाहू जी के पेशवा बालाजी विश्वनाथ के साथ में अगर समझौता या संधि कर रहे हैं तो मुगल भी ये मान रहे हैं कि मराठों का जो मुख्य केंद्र है वो कोल्हापुर नहीं है, वो सतारा है। और वो भी शाहू जी को मराठों का मुख्य छत्रपति मान रहे हैं। खैर, अब बालाजी विश्वनाथ के बाद में मेन जो कहानी शुरू होती है ना, इतिहास शुरू जो होता है वो होता है इनके पुत्र बालाजी बाज, सॉरी बाजीराव प्रथम के शासनकाल में। बाजीराव प्रथम जिन्होंने मुल्तान से चौथ वसूली कर ली थी। बाजीराव प्रथम जो चैलेंज मिलने पर 500 घुड़सवारों के साथ में दिल्ली चले गए थे और मुगल शासक तीन दिन तक अपने किले में बंद रहा था। यह भी कहते हैं मुगल शासक लाल किला छोड़कर भाग गया था। पुर्तगालियों को पराजित कर दिया था, पुर्तगालियों के हिस्से छीन लिए थे। जो जंजीरा है वहां के सिद्धियों को पराजित किया था, हैदराबाद के निजाम को पराजित कर दिया था। एक पिक्चर आई थी ना बाजीराव मस्तानी, बाजीराव की छवि ऐसी बनाकर रख दी इन लोगों ने, जबकि बाजीराव एक महान योद्धा था, एक सैनिक पेशवा उसको बोलते हैं बाजीराव को। बाजीराव को कहा जाता है एक लड़ाकू पेशवा। बाजीराव के ऊपर इतनी गजब की पिक्चर बन सकती थी, लेकिन बना क्या दी इन्होंने। इनको क्या चाट मसाला चाहिए होता है, इसलिए इस प्रकार की पिक्चर बना दी। जबकि बाजीराव प्रथम का आप जब वीडियो आएगा ना तब देखना, ऐसे ऐसे योद्धा हुए हैं हमारे इतिहास में जिनके बारे में पता करना बहुत जरूरी है, जिनके बारे में पढ़ाना बहुत जरूरी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।